नमस्कार आज कल के प्रोग्राम सही जबाब में आपका फिर से स्वागत है आज मैं सोनम जहाजी की साथ हूँ और आज हमें बहुत इंपॉर्टन टॉपिक डिसकस करेंगे साइबर फेमिनिजम तो सोनम जी हमें साइबर फेमिनिजम के बारे में बहुत कुछ बताएंगी मगर उससे पहले मैं आपको थोड़ा सा इंट्रॉक्शन दूँगी कि इस वर्ट का मतलब क्या होता है सोशल मीडिया पे डिजिटल चैनल्स पे महिलाओं की आवाज को जो जगे दी जाती है उनकी स्ट्रॉगल्स में जो साथ दिया जाता है जो सॉलिडैरिटी दिखाई जाती है इसका मतलब है साइबर फेमिनिजम आगे हम जानेंगे सोनम जाजी से सोनम जाजी आप यह मुझे बताया की इन्टरनाशनल कंटेक्स्ट में साइबर फेमिनिजम को आप क्या एगग कि लोगों को और समझ में आ सके इंटनेस्टनल कॉंटेक्स पेगर हम बात करें तो रीसेंट आपके पास एक एकजामपल है जो हमारा इरान का इशूज चल रहा है जहां पर मही लाएं सेरोकों पर निकल गे अपने हिजाब निकाल के बाहर फेक रही है वो अपने बाल काट रही है क्योंकि इसलाम में उनके कवर करें के लिए कुछ नॉम से उनका कि किसे कोई भी पुरुष जो है दूसरा पुरुष उनके केश उनके बाल ना देखे उसको वो काट प्डेकर रही है वो अपना हिजाब फेक रही है और इस मूवमेंट के लिए जूंको सबसे बड़ा स्पेस दिया है वो दिया है सो वो अपनी बाते कह रही है और इससे पहले अभी जो हम एक्जाम्पल्स देखते हैं वेस्ट एशिया और नॉर्थ अफ्रिका का रिजन जहां पे अथ्रटेलियन काइंड अफ्र गवर्मेंट रही है वहां पे अधिकारों को महिलाओं के अधिकारों को दबाया गया है वहां एसी जगों पे हम देखते हैं जहां पे हर तरीके से महिलाओं के राइट्स को उनके अधिकारों को सब्प्रिस किया गया ऐसी जगों पे सोशल मीडिया ने महिलाओं को एक जगे दी जहां पे वो solidarity के साथ एक साथ मिल के किसी मुद्दे पे अपनी आवाज उठा सके अरब स्प्रिंग जो हुआ जिसके शुरुआ 2010 से 2012 तक चली उसमें महिलाओं ने वो वेस्ट इस्टिया का जो इलाका है जो नौर्थ अफरीका का इलाका है वहां की महिलाओं ने अपनी यूनिटी दिख अपनी बात कही है अभी हमारे 2012 का जो इंसिडेंट हुआ था निर्भया इंसिडेंट जो हुआ था उसमें में यह घटना पूरे देश में फैल गई जंगल की आग की तरह पूरे ऐसी घटनाएं इससे पहले भी हुई है उसकी बात भी हुई पट एक उस मोमेंट में वह जो प्रशार हुआ उन सारी चीजों में सोसल मीडिया की बहुत बहुत ही जादा महत पूर्ण होनी का है बिलकुल बिलकुल तो आपकी जानकारी के लिए बता दे कि इरान में चल रहे मूव्मेंट में का जो हैश्टैग है वो है नो फॉर फोस्ट वीलिंग वील मतलब हिजाब जबरदस्ती के हिजाब को ना करिए तो अफकोस हम लोग इसके साथ है चले अब हैश्टैग की बात हुई है तो पहले भी क्या ऐसा हो चुका है जहा तक मैं जानती हूँ की मीटू हैश्टैग मीटू मूवमेंट चला था तो इसके बारे में थोड़ी सी बात करते हैं जी बिल्कुल मीटू को लेके अभी 2018 से इसमें इस चीज का जो मूम इसकी जो शुरुआत हुई मीटू मॉमेंट की और उस मीटू को लेके उस पर जो सोचल मीडिया पर साइट साइट पर जो हम तमाम महिलाएं हैं जिनका सरुकार है किसी मीडिया की सेक्टर से उन जिनका जुड़ाओ हैं तो उन तमाम महिलाओं ने खुल के आगे आके लिखा हैं हैं हैस्टेग मीटू तो इसका बहुत क्रिटिसिजम भी निकला तो मीटू में है कि हम सब ऐसे ऐसी महिला या लड़कियां जो कभी न कभी अपनी जिन्दिगी में अब्यूस का सिकार हुई हैं त मतलब सारवजनी के स्थल से लेके चार दिवारी के अंदर तक घटलाएं चलती रहती हैं जहां महिला हैं अब्यूस का सिकार होती हैं मीटू मोमेंट ने उन तमाम महिलाओं को बिना कुछ जादा कहे हुए एक आवाज दी कि हम सब मेजॉरिटी में या कहें कि पूछा कि अभी क्यों आवाज आपको उठानी है जब आपने पहले क्यों ने उठाई जब यह आपके साथ हुआ था तो इस प्रोपोगेंडा सोशल मीडिया प्रोपोगेंडा जो चला था तो इसके बारे में आप कुछ एक्स्प्लेशन देंगी ऐसा क्यों जी बिल्कुल जब हम बात करते हैं कि मैला ने उस समय अवाज क्यों नहीं उठाई जिससे में के साथ किसी कोई घटना हुआ या उस घटना की शिकार होई तो हम देखने कि हमारी जो ताना बाना है समाज का वहाँ पे अगर महिला किसी घटना किसी कार होती है तो भी जिम्मेदार उसी को ठहरा दिया जाता है वो किसी भी चीज के लिए और अगर किसी महिला के साथ इस तरीकी की किसी भी अब्यूज का वो शिकार होती है भागनात्म उसको लगता है कि अगर हम आवाज उठाएंगे तो यह हमारी नौकरी चली जाएगी, घर पे हमारी जिमेदारियां हैं, समाज में लोग क्या कहेंगे, ऐसे तमान सारी चीजे हैं, जो एक लंब कभी-कभी जो महिला हैं, अंदर से मजबूत फील करती हैं, या उन्हें सपोर् इसको क्रिटिसाइज करने के अलावा, इसलिस्ट हम महिलां के जिमेदारी हैं, कि हमारे बीच की कोई महिला अगर इस तरह की चीज़ों के लेके आगे आती हैं, तो हम उन्हें सपोर्ट करें, कि एक सर्टेन समय के बाद भी तो कम से कम, वो रिलाइस करके मजबूत हो की जावा देने में मीटू जैसे मोमेंट का बहुत बड़ा योगतान है, जी, सो इस नोट में मैं खतम करना चाहूंगी, कि साइबर फेमिनिजम का आगे क्या स्कोप है, साइबर फेमिनिजम का मेरी नजरों में बहुत ब्रॉडर स्कोप है, फ्यूशर के लिए, क्योंकि हम अपने में सोशल मीडिया हमारे जीवन का पार्ट बन गया है, सोशल मीडिया के तुरुचा उसमें आपका वाटसप ग्रूप हो, जो परसनल लेवल पे हो, या आपका फेस्बूक है, इंस्ट्राग्राम है, ट्विटर है, तमाम ऐसे साइट्स हैं, जहां जिनके बिना आज के समय में हमारा काम ही नहीं चलेगा, उससे हम जुड़े हुए हैं, और ऐसी जोगों पे जहां पर एक डर नहीं है हमारे अंदर, कि इन सोशल मीडिया के तुरू हम अपनी बात लिख रहे हैं, अपनी बात तमाम ऐसे वेमिनिस्ट राइटर हैं, जो या सोशल इसूस पर ल दूसरे के साथ, और विचारों को जो आदान प्रदान होता है, इसके नाते अगर मैं देखती हूँ, और जहां तक मेरी समझ है इस रिगार्डी में, तो सोशल मीडिया का इसको बहुत ब्रॉडर है, महिलाओं के हित के लिए, सोशल मीडिया एक महत्मून कटकी रूप में क इस प्लाडपॉं का, सोशल मीडिया प्लाडपॉं का आप इस्तिमाल करना चाहिए, उपयोग करना चाहिए, अपनी आवाज उठाने के लिए, क्योंकि आप बोलेंगे, तभी लोगों को पता चलेगा, तभी कोई चेंच आएगा, तो इसी के साथ हम इजाज़त लेना चाह